Hello everybody, welcome back to this channel मैं हूँ आज उसी जगापर This is the beautiful Hinden River मेरे पीथे काफी सारी भैसे यहाँ पर जा रही है आज से अभी एक महीने बाद यहाँ पर, जहाँ पर मैं बैठा हूँ यहाँ पर पाँच फुट का पानी होगा तो मैं दुबारा यहाँ पर नहीं बैठा हूँगा for some months क्योंकि अभी पानी उन्होंने रोकावा है और बहुत जादा यहाँ पर बारिश होने लगी है इससे पहले वाले वीडियो में जो मैंने बनाया था about cheetahs उसमें I was very hopeful कि इंडिया में अगर कोई कोशिश कर रहा है तो हमें उनका साथ देना चाहिए I'm sure आप लोगों को यह बात याद होगी अगर नहीं है तो you guys can go and watch that video यह वीडियो तब था जब पहली बार इंडिया में चीते आय थे कुछ चीजें जो कि शायद से आप लोगों को नहीं पता होंगी 1970, that is 1970 1970 से UAE ने इंडिया में यह प्रोपोजल रखा था कि हमें चीताज को लाना चाहिए दुबारा और कोशिश करनी चाहिए कि वो इंडिया में दुबारा रह सकें दुबारा अच्छे से ब्रीड कर सकें जैसे वो पहले करते थे मेरे पीजु बहुत सारी बैसे जा रही है यह लोग अभी बहुत दूर थे पानी में फिर वो बाहर आके यहां पर आ गए 1970 से यह बाते चलती आ रही है और 2009 में सुप्रीम कोट ने यह इग्नोर कर दिया था उन्होंने बोला था कि यह बहुत सारे पैसा इसमें इन्वाल था 15-20 सालों से यह प्रोजेक्ट की कोशेशे चल रही थी और जस तरीके से लोग एक्साइटेड थे और जस तरीके से यह बड़ी बात हो रही थी अभी कुछ टाइम पहले 17 सितंबर 2022 को इंडिया में 5 फीमेल आई और 3 मेल आए बहुत ही बहुत ही बड़ा सेलिब्रेशन था और उन्होंने इन फाक्ट जो एरप्लेंस थे उस पे भी ऐसे ना वो भी special वाले उन्होंने भिजवाय थे उनको लेने के लिए काफी ज़ादा हुआ, create हुआ था जिस वजा से लगा कि इस project पे बहुत ज़ादा attention आईगी और जिस चीज़ पे भी attention आती है वो चीज successful होती है और अगर यह successful हो जाती तो बहुत जादा अच्छा हो जाता पर unfortunately आज के time ठोड़ा कोई नहीं कोई नहीं आजाओ बाबा जाइन में बैटो कोई दिक्को तोडिया तो everybody है हमारे बाबा इन ही की बैसे हैं यह सारी अब बैटमें करेंगे उनको जंगल में तब तक वो 40 हो जाएंगे मुझे लगता है सबसे बड़ी गलती जो इस प्रोजेक्ट में हुई है वो ये हुई है कि ओवर पॉपिलेशन के बारे में उन्होंने सोचा ही नहीं बहुत सारे सीनियर्स हैं जिन्होंने ये चीज़ पर गौर किया और उन्होंने एक्स्प्लेइन भी करने की कोशिश की कि कुनो नैशनल पार्क जहां पर पहले चीताज रहते थे वहाँ पर अफरीका के जो अभी चीता लाए गए हैं वो शायद से अपनी एरिया ना बना पाएं इसी कारण काफी सारे चीता जो अभी जिन्दा बचे हैं वो इधर उधर भागने लगे उसमें से जो आशा थी वो यूपी के किसी गाओं के अंदर भाग चुकी है अभी जिसको वन विवाग ने काफी पकड़ने की कोशिश की पर वहां के गाओं वालों ने आकर उन पे हमला करने की कोशिश की क्योंकि उनको लगा कि वो उनकी भैसे या गाए चुरा लेंगे बहुत ही जादा अफसोस की बात है अगर ये सुनने को भी मिल रहा है क्योंकि एक नाशनल लेवल प्रोजेक्ट था बहुत जादा एकदम से हवा हो गया जब जीता आने लगे इंडिया में और जब वो इतने सारे हो गये उसके बाद उन पे अटेंशन थोड़े से कम हो गये जिसकी वज़ा से एक फीमेल यूपी में भी भाग गई और बहुत सारे हैं जो की लापता हैं 25 मही तक तीन कब्स और तीन अडाल्ट अल्रेडी मर चुके थे और जब किसी दूसरे नेशन से एक जानवर लाया जाता है तो उस पर बहुत गौर किया जाता है और अगर एक भी मौत हो जाए तो वो बहुत ही बुरी समझी जाती है हो सकता है शायद से उन्होंने अडाल्ट चीता वो ही वाले मंगाएं हो जो की कंसीविबल हो जो की कंसीव कर पाएं ताकि यहां पर पॉपिलेशन बड़ी हो पाए एकॉर्डिंग टू मी उन लोगों को ऐसे स्पेसिमेंज बंगाने चाहिए तो जो यहां पर है जो वहां पर यूपी के बॉडर वाले जंगलों में घूम रही है अगर वो जिन्दा बच जाए और वो जिन्दा वो कैप्चर कर ले आई होप की वो सही रहे वरना उस एरिया में इतनी पोचिंग होती है इतनी हंटिंग होती है और एकॉर्डिंग तू दू सर्वे लॉ का मास खाना कंजाम्शन ओफ मीड हाज इंक्रीज बाइ फॉर्टिफाइफ परसेंट इस हाज बिन टेरिबल जो की डेली न्यूज फ्लैश न्यूज और जो की डेली आर्टिकल्स आते हैं दे आर जस हार्ट ब्रेकिंग हमने कभी सोचा नहीं था क्यूंकि दावा किया जा था कि इस देश के सबसे बड़े-बड़े साइंटेस्स प्रोजेक्ट के पीछे हैं एक एसी स्पीशीज जो की इंडिया से खतम होगी थी 1948 में जब इंडिया के महराजा राम अनौज सिंग हमारे मद्धाप्रदेश के उन्होंने सोचा कि आकरी चीता को मुझे शिकार करना है पहले के टाइम में ऐसे बहुत जादा इज़त दी जाती थी ऐसे लोगों को पर आई डोंट नो क्या उनकी बुद्धी थी कि उन्होंने यह सोचा कि आखरी के चार-पांच चीता वो मार दें और जैसा कि आप देख सकते हैं इंड़ फोडोग्राफ वो किते चौड़े ह होके खड़े हुए हैं पर यह आखरी चीता थे 1948 में 49 में जो कि उन्होंने मार दिये और उसके बाद अभी भी हम कोशिच में लगे हुए हैं इस बिंग वेरी डिफिकल्ट कूनो नाशनल पार्क जो की बॉर्डर के बहुत नजदीक आता है और वहां पर पोचिंग बहुत देख सकते हैं जिनको आप समझाओगे तो बहुत मुश्किल होगा ऐसी जगा पर चीता को लाना और भी बड़ा चैलेंज होता I was very hopeful बड़ा होप की वो चीता अब जितने हैं वो सही रहें उनको मेटिंग करवा के उनका ब्रीडिंग करवा के नंबर्स बढ़ाने पर फोकस ना करके अभी भी उनका फोकस एकलिमिटाइजेशन पर होना चाहिए ताकि वो इंडियन जो नेचर है जितना हमारा भारत का कुदरत है वो उसको सपोर्ट कर पाएं और वो उसको जेलने के लायक बने काफी सारे लोगों ने बोला आफरिका में जादा गर्मी पड़ती है इंडिया में कम गर्मी पड़ती है तो इंडिया में जादा खुश रहेंगे तो बात सिर्फ गर्मी की नहीं होती उनका खाना चेंज हो गया उनकी हवा चेंज हो गई और सब को चेंज हो गया और अगर उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो उसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर हम है. It has been a terrible experience. I hope कि ये project या तो रुख जाए या फिर ये ऐसा रुख ले ले ताकि ये सब कुछ successful लगने लगे. बहुत सारे experts ने already ये बोल दिया है कि कुनों बहुत छोटी जगा है चालिस चीता को रखने के लिए. अगर उन्होंने ये चीज़ बोली है तो ये चीज़ उन्होंने कुछ ना कुछ facts conclude करके ही बोली होगी. I don't know how this thing is gonna turn out. कास मैं इतना बड़ा होता कि मैं कुछ judgment ले पाता इस चीज़ के बारे में. अगर लेता तो for sure in के favor में ही होता. But yeah, I can't do anything. We can just pray कि सब कुछ सही हो और वो चीताज at least जिन्दा बचे रहें. वापस उनको आफरिका नहीं बेजा जा सकता क्योंकि already बहुत जादा ही paperwork, officially बहुत जादा काम हो चुका है. I just hope कि सब कुछ सही हो and this is how it is. I am sitting in another very beautiful spot. अपने घर के आसपास वाले जानवरू का थोड़ा ध्यान रखो. अपनी मम्मी बापा को तो for most ध्यान रखो and just don't forget to be wild.